हेलो फ्रेंट्स आइस प्रोडमों को सॉल करते हैं हमें value find करनी है यह एक expression हमें दिया हुआ है हमें इसकी value find out करने के लिए बोल रहा है expression को ध्यान से देखने पर हमें समझ में आता है कि जो denominator में इसमें उपर वाले पार्ट में और नीचे वाले पार्ट denominator में जो value दिया हुआ है यहां पे 0.1 है तो यहां 0.001 है उसी तरीके से यहां 0.009 है तो नीचे denominator में 0.009 है इस तरीके से दिया हुआ है अगर हमें 0.01 को change करना हो 0.1 में तो हम क्या करते है इसको 10 से अगर multiply कर देए तो यह 0.01 में change हो जाएगा लेकिं question में क्या है 0.01 का square है means 0.01 के square को हमें change करना हो 0.1 में तो हमें कैसी से multiply करना होगा 100 से मटिपलाई करना हो इतना समझ गया ठीक है अब यहां हम क्या करते हैं कि denominator और denominator में 100 से मटिपलाई कर देते हैं आए देखते हैं किस तरीके के changes होते हैं पूरा complete तो square के form में ही ही square root है यहां पर 100 आ जाएगा और as it is जो बागी expression हम as it is लिख लेते हैं 1 का square plus 0.01 का square plus 0.009 का square यह हो जाएगा एक expression divided by यहां पर जो यह change होगा क्योंकि 100 अंदर जाएगा तो वो 10 के form में हो जाएगा तो जो expression बचेगा वो क्या बचेगा 0.1 का square plus 0.01 का square plus 0.009 का square और यह bracket बंद हो जाएगा तो आप देख पाएगे कि जो denominator है और जो denominator है दोनों same है और यह दोनों cancel out हो जाएगे हमें जो resultant बचेगा वो क्या बचेगा under root 100 का जिसका answer turn out होके आएगा 10